C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा 5 की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का आठवाँ पाठ मच्छरों की दावत मलेरिया की जाच आज रजत बहुत दिनों के बाद स्कूल आया है सभी बच्चे उसे घेर कर खड़े हो गए आरती ने पूचा अब तुम कैसे हो ठीक हूँ रजत ने दीरे से जवाब दिया जस्कीरत बोली घर पर तो खूब खेलते होंगे रजत कुछ चिड़ कर बोला बुखार में खेलने का दिली नहीं करता उपर से कड़वी दवाई भी खानी पड़ी और खूण भी टेस्ट करवाना पड़ा जस्कीरत बोली खूण टेस्ट वह क्यों बहुत दर्द हुआ होगा रजत बोला नहीं जब सुई चुभी तो लगा जैसे चीटी ने काटा हो दो तीन बूद खूण लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे मलेरिया है नैंसी बोली मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है रजत बोला हाँ पर पता तो खूण की जाँच से ही चलता है जस्कीरत बोली मेरे घर में तो आजकल बहुत मच्छर है पर मुझे तो मलेरिया नहीं हुआ नैंसी बोली अरे भाई, मलेरिया हर मच्छर के काटने से थोड़ ही होता है वह तो बिमारी वाले मच्छर से ही होता है आर्ती बोली, मुझे तो सारे मच्छर एक जैसे ही लगते हैं रज़त बोला, होते तो अलग-अलग होंगे नैंसी बोली, क्या उसी जगह से खून लिया था जहां मच्छर ने काटा था रज़त बोला, नहीं भई, मच्छर ने कब और कहां काटा, यह तो मुझे भी नहीं पता नैंसी बोली, खून में क्या दिखा होगा? उसमें क्या होगा? जिससे मलेरिया का पता चल पाया? कैसे पता लग पाया था कि उन्हें मलेरिया है उन्हें मलेरिया होने पर क्या-क्या तकलीफ हुई मच्छरों के काठने से और कौन-कौन सी बीमारिया होती है कौन से मौसम में मलेरिया ज्यादा पहलता है और क्यों मच्छरों से बचने के लिए तुमारे घर में क्या-क्या पाई किये जाते हैं अपने साथियों से भी पता करो कि वे बचाव के लिए क्या करते हैं यहाँ एक चित्र बना है जिसमें दिखाया गया है कि कांच की स्लाइड पर खोन की बूंदे ली जा रही है जिससे खोन की जाच होती है मलेरिया मादा मच्चर एनोफिली से फैलता है एक और चित्र है डॉक्टर मरियम स्लाइट को माइक्रोस्कोप यानि सूख्ष्म दर्श्ची से देखते हुए इस माइक्रोस्कोप से एक चीज हजार गुना बड़ी दिखती है इसलिए खून के अंदर की बारी किया साफ दिखाई पड़ती है कई माइक्रोस्कोप से तो इस से भी ज्यादा बड़ा दिखाई देता है प्रेश्ट उनहत्तर यहां रजत ने जो डॉक्टर से जाज करवाई थी उस रिपोर्ट का चित्र छपा है यहां पर खून की जाज की रिपोर्ट दी गई है इसमें कीन शब्दों से पता चल रहा है की मरीज को मलेरिया है रिपोर्ट में लिखा है नाम, रजत, आयू, ग्यारा वर्ष स्त्रीय पुरुष, पुरुष, रोक की पहचान ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार खून में मलेरिया के जिवाणू पाए गए मलेरिया की दवाई मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड की चाल से बनाई जाती है पहले तो लोग चाल को उबाल कर और चान कर ही इस्तिमाल करते थे लेकिन अब छाल से दवाई बनाते है अनीमिया क्या है? आर्ती कहती है खून टेस्ट तो मेरा भी हुआ था सिरींज यानि इंजेक्शन भर कर खून लिया था जांच में तो अनीमिया निकला रजत ने पूचा वह क्या होता है? आर्ती बोली डॉक्टर ने कहा कि खून में हीमोग्लोबिन या आरन की कमी है डॉक्टर ने ताकत की दवाई दी गोड, आमला और हरी पत्तेदार सबजियां जरूर खाने के लिए कहा यह भी बताया कि इनमें आरन यानि लोहा होता है नैंसी बोली कहीं उन्होंने मजाग तो नहीं किया भई खून में लोहा कैसे? जस्कीरत बोली कल अखबार में इस बारे में आया था रज़त धंस्ते होई बोला तो फिर तुमने लोहा खाया? आर्ती ओहो, ये कोई चाबी वाला लोहा थोड़े ही होता है पता नहीं कैसा होता होगा जब मैंने खूब सबजियां खाई तो मेरा हीमोगलोबिन बढ़ गया प्रिष्ट सत्तर दिल्ली के स्कूलों में अनीमिया की कारण परेशानी सत्रा नवंबर दो हजार साथ दिल्ली नगर निगम के बहुत से स्कूलों में हजारों बच्चे अनीमिया का शिकार है इससे बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर होता है इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते और उनमें फुर्ती भी कम होती है जो कुछ पढ़ाया जाता है उसे समझने में भी परिशानी होती है आजकल इन स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रही है और उनकी जाच भी चल रही है एनिमिक बच्चों को आइरन यानी लोहे की दवाई दी जा रही है बताओ यहां आर्थी के खोन की जाच की रिपोर्ट दी गई है पहली रिपोर्ट है 20 जून 2007 की इसमें आर्थी का हीमोगलोबिन 8 है और रिपोर्ट में लिखा है नॉर्मल रेंज 12 से 16 ग्राम दूसरी रिपोर्ट 15 सितंबर 2007 की है इसमें आर्थी का हीमोगलोबिन है 10.5 ग्राम और रिपोर्ट में लिखा है नॉर्मल रेंज 12 से 16 ग्राम अब आप पताओ आर्थी की रिपोर्ट के हिसाब से हीमोगलोबिन कम से कम कितना होना चाहिए था आर्ती का हीमोगलोबिन कितने दिनों में कितना बढ़ पाया अख़बार की रिपोर्ट में अनेमिया से होने वाली परिशानी के बारे में क्या लिखा है क्या तुम्हें या तुम्हारे घर में किसी को खून टेस्ट की जरूरत पड़ी कब और क्यूं प्रिश्ट 71 यानि स्वास्ति की जांच हुई है? डॉक्टर ने तुम्ही क्या बताया? पता करो किसी डॉक्टर से या अपने बड़ों से पता करो कि खाने की किन चीजों में लुहा होता है? मच्छर के बच्चे जसकीरत बोली मलेरिया के बारे में एक पोस्चर तो हमारी क्लास के बाहर ही लगा है सभी जटपट पोस्चर देखने पहुँच गए पोस्चर में कुछ चितर हैं जैसे डिबभा, कूलर, हैंड पंप और पौधे जहां आसपास पानी भरावा दिखाई दे रहा है पोस्चर में लिखा है क्या आप मच्चरों को दावद दे रहे हैं? सावधान, मलेरिया, डेंगू, चिकन गुनिया हो सकता है आसपास पानी इकठ्ठा जमान ना होने दें गड्धों को भर दें पानी के बरतन, टंकी, कूलर को साफ रखें हर हाफते सुखाएं मच्चर दानी का इस्तेमाल करें गड्धों में भरे पानी में मिट्टी का तेल छिड़कें प्रिष्ट 72 रजत बोला देखो इस पोस्चर में लार्वे के बारे में क्या लिखा है? वे क्या होते हैं? नैंसी बोली मच्चरों के छोटे बच्चे ये देखने में मच्चर जैसे बिल्कुल नहीं होते हार्थी बोली तुमने कहा देखे? नैंसी ने कहा हमारे घर के पीछे पुराने घड़े में बहुत दिनों से पानी भरा पड़ा था उसमें पतले पतले छोटे भूरे से रंग के कीड़े तैरते देखकर मैं हैरान रह गई ममी ने बताया की मच्चर पानी में अंडे देते हैं उनी से ये निकले हैं इन्हें लारवे कहते हैं रजत बोला फिर तुमने क्या किया? नैंसी बोली पापा ने फौरण ही घड़े का पानी फेंग दिया और घड़ा साफ करके सुखा कर उल्टा रख दिया जसकी रजत बोली मुझे शाजी आंटी ने बताया था की मक्चियों से भी बिमारी होती है पेट की बिमारी रजत बोला मक्चियों तो काटती नहीं है वह कैसे बिमारी फैलाती होगी? बताओ बताओ क्या तुमने कोई ऐसा पोस्चर कहीं लगा हुआ देखा है जिसमें मक्चियों मच्चर से बचाव के तरीके बताएं हो ये पोस्चर कौन लगाता होगा? अख़बार में इस तरह के पोस्चर कौन देता होगा? इसमें किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की जाती है? तुम्हें क्या लगता है? कि इसमें टंकी, कूलर तथा गड़ों के चितर क्यों दिखाए गए हैं? सोचो और पता करो सोचो पानी में मचलियां डालने के लिए क्यों कहा होगा? ये मचलियां क्या-क्या खाती होंगी? पानी में तेल का छिड़काव करने को क्यों कहा गया होगा? प्रिष्ट तिहत्तर पता करो मख़्ी से कौन-कौन सी बीमारियां फैलती हैं और कैसे? कक्षा के सभी बच्चे दो या तीन समूहों में बट जाएं समूहों को आपस में यह तै कर लेना होगा कि स्कूल और आसपास के इलाके में कौन सी जगा का निरिक्षन कौन करेगा? स्कूल में या स्कूल के आसपास इन जगहों को देखो क्या इन जगहों पर कहीं पानी इकठा है या नालियां बंध है अगर हाँ तो सही का निशान लगाओ गमले, कूलर, टंकी, स्कूल का मैदान, गढ़े, नालियां या और कोई जगह यहां कितने दिनों से पानी इकठा है? इन जगहों की सफाई की जिम्मेदारी किसकी है? पानी में क्या-क्या नजर आ रहा है? इन गढ़ूं और नालियों की मरम्मत करवाने की जिम्मेदारी किसकी है? क्या इन में से किसी जगह पर इकठे हुए पानी में लारवे भी दिखे? इन जगहों पर पाने इकठा होने से क्या-क्या परिशानिया हो रही हैं? लिखो पोस्टर बनाओ, जिम्मेदारी याद दिलाओ अपने समू में कूलर, टंकी, नालियों जैसी जगह जहां पाने इकठा होता है, साफ रखने के लिए पोस्टर बनाओ स्कूल और घर के आसपास यह पोस्टर लगाओ पता करो, तुम्हारे स्कूल के आसपास की सफाई करवाने की जिम्मेदारी किसकी है? यह भी पता करो, कि चिठी किसके नाम लिखनी है? यह कौन से दफ्तर में जाएगी? अपने कक्षा की तरफ से, उन्हें अपने इलाके की सफाई के बारे में जानकारी देते हुए एक पत्र लिखो प्रिष्ट चोहत्तर सर्वे रिपोर्ट कुछ और बच्चों ने भी सर्वे किया उनकी रिपोर्ट के कुछ अंश यहां दिये गए हैं आओ इन्हें पढ़ें समू एक हमारे स्कूल में नल के पास कुछ हरा हरा सा था जिसे काई कहते हैं जो एक तरह के पौधे होते हैं काई से वहां फिसलन भी ज्यादा थी बारिश में तो यह काई बहुत बढ़ जाती है हमें तो लगता है ये पानी में उगने वाले छोटे-छोटे पौधे हैं समू दो स्कूल के पास का तालाब छोटे-छोटे पौधों से भरा पड़ा है देखने पर पानी तो नजर ही नहीं आता एक आंटी ने बताया कि ये पौधे तो अपने आप ही उगाए हैं तालाब के आसपास गड़ों में भी पानी जमा है हमने इसमें लारवे भी देखे आसपास लगे पौधों को चूने पर बहुत सारे मच्छर जो चुपे बैटे थे उड़ गए जसकीरत को लगता है कि ये गंदा तालाब पास में है इसलिए उसके घर में इतने मच्छर हैं बताओ अगर तुम्हारे घर या स्कूल के आसपास तालाब या नदी हो तो उसे देखने जाओ क्या पानी में या उसके आसपास हरी हरी काई दिखाई दे रही है तुमने काई और किन-किन जगहों पर देखी है क्या किनारे पर या पानी में कुछ पौधे दिख रहे हैं उनके नाम पता करो, उनके चित्र अपनी कौपी में बनाओ, इन्हें लगाया गया है या फिर ये अपने आप ही उगाए हैं, पानी में और क्या-क्या दिख रहा है, सूची बनाओ, यहां रोनाल्ड रोस एक वैज्ञानिक की फोटो छपी है, मच्छर के पेट की कहानी वैज वैज्ञानिक की जुबानी, यह मज़िदार किस्सा आज से लगभग सौ साल पहले का है, एक वैज्ञानिक ने यह पता लगाया की मलेरिया मच्छर से फैलता है, चलो उनसे ही सुनते हैं की वे इस बारे में क्या कहते हैं? मेरे पिता भारतिये थल सेना में जनरल थे, मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, लेकिन मेरी दिल्चस्पी कहानिया पढ़ने, कविता लिखने, संगीत और ड्रामे में थी, खाली समय में मैं यही सब किया करता था प्रिष्ट 75, उस समय मलेरिया से बहुत जाने जाती थी, यह बीमारी ज्यादा बारिश और दलदल वाले इलाकों में पाई जाती थी कुछ लोगों का सोचना था कि गंदगी में कुछ जहरीली गैसे होती होंगी, जिससे यह बीमारी फैलती है एक डॉक्टर ने मलेरिया के मरीज के खून में माइक्रोसकोप से बहुत छोटे-छोटे बारीक जीवानों देखे लेकिन यह समझ में नहीं आ रहा था कि यह जीवानों खून में कैसे पहुँचते होंगे मेरे विज्ञान के गुरू ने अंदाजा लगाया और कहा मुझे लगता है कि शायद मलेरिया मच्छर से फैलता है इसकी जाच करने के लिए मैं दिन रात मच्छरों के पीछे ही पड़ गया हम एक-एक मच्छर के पीछे बोतल लेकर दोडते फिर मलेरिया के मरीजों को मच्छर दानी में बिठा कर उन मच्छरों को दावत देते एक मच्छर को अपना खून चुसाने के लिए मरीज को एक आना मिलता मुझे सिकंदराबाद के अस्पताल के वे दिन हमेशा याद रहेंगे मच्छर को काट कर खोलना और उसके पेट के अंदर ताक जहांक एक बार मैं भी मलेरिया का शिकार हो गया माइक्रोस्कोप पर जुक कर बारीकिया देखते देखते शाम तक आँखें जैसे धुन्दला सी जाती थी गर्दन अलग अकड जाती इतनी गर्मी थी फिर भी पंखा नहीं जल सकते थे क्योंकि हवा से मच्छर उड़ जाते माइक्रोस्कोप में यह सब करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं लगा एक दिन किस्मत महरवान हो गई हमने कुछ मच्छर पकड़े जो देखने में थोड़े अलग थे उनका रंग भूरा था और पंख छीटे दार थे उनमें से एक मच्छरी के पेट में देखते देखते कुछ काला काला सा दिखा गौर करने पर पता चला कि वे छोटे छोटे जीवानों बिलकुल वैसे ही थे जैसे हमने मलेरिया के मरीजों के खून में देखे थे उसी से हमें यह सबूत मिल पाया कि मच्छर से ही मलेरिया फैलता है रोनाल्ड रोस को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में बड़ा पुरुसकार मिला नोबेल पुरुसकार 1905 में मरते हुए भी वे कह रहे थे कुछ ढूंड लूँगा नया ढूंड लूँगा हम क्या समझे अपने घर में स्कूल में और आसपास मच्छर ना हूँ उसके लिए तुम्हारी क्या जिम्मेदारी है इसके लिए तुम क्या क्या करोगे कैसे पता कर सकते हो कि किसी को मलेरिया तो नहीं मच्छरों की दावत अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का ये आठवाँ पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत